तो देखिए फ्रेंड्स, आज का पहला प्रश्न, आज मैं ट्वेंटी का सीरीज में ही इसको डालूँगा। ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का मैंने तीस क्वेश्चन सीरीज में अपलोड करा दिया हूँ, वो अपलोड है, आप लोग उसको देख लीजिएगा। आज मैं इकतीस से स्टार्ट करूँगा बीस क्वेश्चन तक, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, which one of the following is a type of coupling? Universal coupling, hook coupling और फ्लेंज कपलिंग। ये जो तीनों हो, ये तीनों आपका कपलिंग है, तो इसमें से ऑल ऑफ these आपका आंसर होगा, ठीक है। ये याद करिए, ये तीनों कपलिंग है। अगला क्वेश्चन हम लोग का क्या है, which of the following is a precision measuring instrument. इसमें से प्रिसीजन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट क्या है? तो पहले देखिए, आपको नहीं भी पता हो तो आप यहाँ से आउट कर सकते हैं। मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कौन नहीं है? हैक्सो, ग्राइंडिंग और पीक पंच। तो कौन सा आपका राइट आंसर होगा? वर्नियर कैलिपर, ठीक है, वर्नियर कैलिपर। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, which one of the following activity is done through pipe fitting tool. ठीक है, पाइप फिटिंग टूल के द्वारा निम्न में से कौन सी गतिविधि की जाती है? देखिए, पाइप फिटिंग टूल के द्वारा आप पाइप लाइन फिटिंग कर सकते हैं, थ्रेड कटिंग कर सकते हैं, ठीक है, और पाइप फोल्डिंग एंड टाइटन कर सकते हैं। यहाँ बोला है पाइप फिटिंग टूल, तो आपका ए टू जेड टूल का यूज किया जा रहा है, तो आप इन सभी कार्यों को कर सकते हैं, तो आपका आंसर होगा ऑल ऑफ दिस, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन, चार number question, which of the following is the part of preventive maintenance. Preventive maintenance में आपको क्या करना पड़ता है? तो लुब्रिकेशन करना पड़ता है, सर्विसिंग करना पड़ता है, इंस्पेक्शन करना पड़ता है। पहले आपको इंस्पेक्शन करना होगा, उसके बाद ही आप सर्विसिंग या लुब्रिकेशन करेंगे, तो आपका आंसर ऑल ऑफ these होगा, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, और पाँच नंबर क्वेश्चन है, which one of the following equipment is used in pipe fitting. ठीक है, पाइप फिटिंग में निम्न में से कौन सा औजार इस्तेमाल होता है? तो देखिए, पाइप फिटिंग में आपका सभी यहाँ इस्तेमाल होंगे, क्योंकि पाइप डाई का भी आप यूज़ करिएगा, ठीक है, पाइप वाइस का भी यूज़ करिएगा, पाइप कटर का भी यूज़ करिएगा, यानी आप इन तीनों चीज़ का पाइप फिटिंग में यूज करते हैं, तो आप ऑल ऑफ द दीज इसका आंसर होगा, ठीक है। छः number question, which, which one of the following gauge is use to check gap between matching parts. Important question है, ठीक है, इसमें ये एग्जाम का पेपर है तो सभी इंपॉर्टेंट है, मत ये डायरेक्ट क्वेश्चन आने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्या होगा आपका फीलर गेज होगा, ठीक है, फीलर गेज दो पार्ट्स के बीच का गैप चेक करने के लिए फीलर गेज का यूज करते हैं, ठीक है।
अगला question, which one of the following is a method of lubrication. स्नेह, पता नहीं इसका हिंदी क्या है, कौन सा स्नेहन की एक विधि है? तो लुब्रिकेशन का मेथड क्या है तो आपको पता होना चाहिए। स्प्लैश फीड लुब्रिकेशन करते हैं, ग्रेविटी फीड भी करते हैं, प्रेशर भी करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर ऑल ऑफ these, ठीक है, ऑल ऑफ these. आगे बढ़ते हैं, अगला question, which one of the following is a unit of length. Length का यूनिट क्या होता है? तो लेंथ का मीटर होता है, ठीक है। इस तरीके से आपको इस सब के बारे में पता चाहिए। तापमान का केल्विन, ठीक है, बल का न्यूटन होता है, द्रव्यमान का किलोग्राम होता है, ठीक है, ये वॉल्यूम का किलोग्राम होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Which one of the following element is not used as a roller in roller bearing. Roller bearing में रोलर के रूप में निम्न में से कौन सा तत्व उपयोग नहीं किया जाता? तो देखिए, आप जब रोलर बियरिंग में तो आपका एक गोलाकार रहेगा ही रहेगा, टैपर भी रहेगा और सिलेंड्रिकल भी आपका रहेगा, यानी गोलाकार, शंकुकार और बेलनाकार तीनों प्रकार के आपके रोलर। तो आपका आंसर होगा नॉन ऑफ this. यहाँ अगर आपका आ, क्या बोलते हैं, अच्छा छोड़ो आगे चलते हैं, इस सब तो रह भी करेंगे उसमें। चालीस यानी दस number question, which of the following heat treatment process is use to increase ductility to relieve the inter internal stress. अब आते हैं इंटरनल स्ट्रेस के लिए, मशीनेबिलिटी के लिए आपका एनीलिंग होगा। कहाँ एनीलिंग? ये रहा एनीलिंग, चार नंबर एनीलिंग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, which one of the following is mounted in order to support nut bolt and screw. निम्न में से क्या नट बोल्ट स्क्रू आदि में सपोर्ट लगाने में किया जाता है? तो क्या आप कपलिंग का यूज़ करते हैं? नहीं। वाशर की यूज़ करते हैं? की का यूज़ करते हैं? तो देखिए नट बोल्ट की की यूज़ नहीं होता, हम वाशर की यूज़ करते हैं, ठीक है। टाइट देने के लिए कहीं नट थोड़ा लूज हो रहा है तो हम लोग वाशर लगा के उसको अधिकतर टाइट कर देते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन बारह number, which of the following metal material is use for marking making drill. Drill बनाने के लिए कौन सा मटेरियल यूज होता है? तो ड्रिल बनाने के लिए सबको पता है हाई स्पीड स्टील और, और क्या हैक्सो ब्लेड के लिए हाई स्पीड स्टील, ठीक है। फोर्टी थ्री यानी तेरहवां नंबर हम लोग का क्वेश्चन होगा, tool used for making of any job. किसी भी जॉब पर मार्किंग, सॉरी मार्किंग के लिए, मार्किंग के लिए प्रयुक्त होने वाला औजार क्या है? मार्किंग करना है, बताइए आप मार्किंग किस किस चीज़ों से कर सकते हैं, बताइए। यहाँ पे देखिए आप मेजरिंग टूल से क्या मार्किंग कर सकते हैं? नहीं। कटिंग टूल से मार्किंग कर सकते हैं? नहीं। तो किस से मार्किंग टूल से ही आप मार्किंग कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है चौदह number, daily maintenance of machine is known as. Daily maintenance को आप क्या कहेंगे? रूटीन, ठीक है, रूटीन मेंटेनेंस, डेली को रूटीन कहते हैं, ठीक है। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस आपका सप्ताह में, महीना में इस तरीके से जो होता है उसको पीएम कहते, कहा जाता है, ठीक है। और डेली रूटीन को आप कहते हैं, मतलब डेली मेंटेनेंस को।
और ये पंद्रह number question, die is made up. Die जो होता है जिससे हम लोग एक्सटर्नल थ्रेड करते हैं, किसका बना होता है? हाई कार्बन स्टील, ठीक है, high carbon steel. Mild steel तो होगा ही नहीं कभी भी, ठीक है। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, लो कार्बन स्टील ये सब होगा नहीं क्योंकि हमको। तो आज का ये मैंने आपको पूरे 45 जितने थे इसकी पूरी सीरीज आज की कंप्लीट हो गई, तो आज मैं 15 ही क्वेश्चन रखता हूँ। और रहा आपका क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर, तो क्वेश्चन ऑफ द डे आपका जो दिया जा रहा है, आप बताइए कि तापमान का ऐसा यूनिट क्या है, यानी टेम्परेचर का, टेम्परेचर का ऐसा यूनिट क्या है, मैंने इस वीडियो में ही आपको बताया है। अगर आप सीरियसली पढ़ रहे होंगे तो आप बता दीजिएगा टेम्परेचर का ऐसा यूनिट, ठीक है। तो अगले वीडियो में मिलेंगे, उससे पहले हम आपको बता दूं, मैं जो आपको बोल रहा था स्ट्रेटेजी वीडियो, वो आपको कल 10 बजे मिल जाएगी और उस स्ट्रेटेजी वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। और अपने जितने भी ग्रुप है, जितने भी आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट फ्रेंड है जिन्होंने फिटर किया हुआ है, उनको ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उनका भी भला हो। हमेशा अपने लिए अगर कुछ करना चाहोगे तो असफलता ही मिलती है। आप सबको लेकर करो, आप दूसरों को भी हेल्प करना चाहो, देखो आपको सक्सेस मिलेगी, क्योंकि हेल्प आप जब भी कोई पढ़ाई करते हैं ना तो आपको डिस्कशन ज़रूरी होती है, ठीक है। तो अगर आप फ्रेंड सर्कल में रहते हैं, क्यों आपको बहुत सारी हेल्प मिलती है फ्रेंड सर्कल में। आप अकेले रहिए, आप देखिए बहुत चीज़ों से आपको पता ही नहीं चलेगा। फ्रेंड सर्कल में आपके फ्रेंड से बहुत हेल्प मिलेगी। govt job का आप कहीं एग्जाम देने जा रहे हैं तो फ्रेंड्स के साथ जाइए, अकेले जाने में प्रॉब्लम होगा तो फ्रेंड सर्कल बना के रखिएगा और उनको भी शेयर करिएगा, ठीक है। तो आपका यही एक काम रहेगा कल का वीडियो देखने के बाद, शेयर जरूर करिएगा और वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा ताकि जो चीज़ हमारा फोकस है उस पर हम लोग पूरे दृढ़ता से बने रहे, ठीक है। तो ओके, मिलते हैं कल के वीडियो में। Thank you, bye bye.